हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि JNU का जो एडमिशन पॉलिसी है ग्रेजुएशन के कोर्सेज़ के लिए वो क्या रहता है। अगर आप लोग C U E T U G का एग्ज़ाम देने वाले हैं और JNU जैसी टॉप यूनिवर्सिटी में अगर आपको एडमिशन लेना है तो इसका जो एडमिशन पॉलिसी है वो आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे जान लेना चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। सो हम लोग अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हैं कि इन्होंने अपना प्रोस्पेक्टस भी रिलीज़ कर दिया है। एग्ज़ाम आपका एनटीए लेता है सी यू ई टी का, बट यूनिवर्सिटी जो आपको एडमिशन देती है वो अपने अपने प्रोस्पेक्टस भी रिलीज़ करती है। सो JNU ने अपना प्रोस्पेक्टस रिलीज़ कर दिया है। यहाँ पे एडमिशन पॉलिसी जो है वो आप लोग देख पाएंगे कि इसका भी एक पीडीएफ है। पहले हम लोग एडमिशन पॉलिसी को समझेंगे और उसके बाद फिर हम प्रोस्पेक्टस में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देखने वाले हैं। हालांकि एडमिशन पॉलिसी में अपने को कोई बदलाव ज़्यादा देखने को नहीं मिला है, जहां तक मैंने इस चीज़ को चेक किया है मुझे नहीं लगता कि कोई इसमें बदलाव किया गया है। बाकी आपको भी जो है इस पीडीएफ को और अच्छे से देख लेना चाहिए। सो हम लोग इसके जो इसका जो फर्स्ट पेज है उस पर अगर नज़र घुमाए तो यहाँ पे मीडियम का थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे इंग्लिश मीडियम आपको देखने को मिलता है, बट ऐसा नहीं है कि हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट नहीं जाते हैं। हम लोग ऑनलाइन क्लास देते हैं और अभी सेकंड मार्च से जो है हमारे यहाँ पे ऑनलाइन क्लास इसके लिए स्टार्ट भी होने वाली है, जो स्टूडेंट JNU के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ से हिंदी मीडियम के भी काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है JNU में जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, कोई उनको दिक्कत होती ही नहीं है, कोई उनको प्रॉब्लम होती ही नहीं है। सो ऐसा नहीं है, अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो तो भी आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हो और अपनी स्टडी वहाँ से कर सकते हो। तो सेकंड मार्च से अपने यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो रही है, आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे नंबर दिए गए हैं, उस पर आप लोग व्हाट्सअप कर सकते हैं। अब देखिए हम लोग सेकंड पेज पे चलते हैं। तो सेकंड पेज पे आप लोग यहाँ पे देखिएगा कि हम बात करेंगे यहाँ पे लैंग्वेज के कोर्सेज़ के लिए, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है आपका कुछ और भी कोर्स होता है, जैसे सर्टिफिकेट वगैरह के जो कोर्स है जो कि पार्ट टाइम कोर्स होते हैं, ठीक है। आपको रेगुलर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पार्ट टाइम का मतलब ये होता है। तो आप उनमें भी एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपका ड्रीम है कि मुझे JNU में पढ़ना है, JNU से कोई डिग्री करनी है, तो आप लोग पार्ट टाइम कोर्सेज में भी एडमिशन ले सकते हैं। ये आपके लिए एक एडवांस में जो है मौका होता है। सो, हम बात करते हैं कि BA honours and BSc MSc integrated जो प्रोग्राम है उसके लिए जो आपका एडमिशन होता है वो सीबीटी मोड में आपका पेपर होता है और 100% जो वेटेज होता है वो आपका एंट्रेंस का ही होता है, वाइवा नहीं होता है, मतलब कि आपको इंटरव्यू नहीं देना पड़ता है। क्लियर। फिर ये पीएचडी के लिए होता है तो पीएचडी का अलग होता है, जिसमें 70% पीएचडी वालों को एंट्रेंस का होता है और 30% उनका वाइवा होता है। क्लियर। चलिए अब फिर हम लोग आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पे फिर ये जो पॉइंट अभी मैं आपको डिस्कस करूँगा, जिसको हम लोग बेसिकली डिप्रीवेशन पॉइंट के नाम से यहाँ पे जानते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाता है। सो प्लीज़ इसको थोड़ा अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा, तो आपको फ़ायदा भी मिलेगा इस चीज़ का।
तो यहाँ पे आप समझिएगा कि आपको जो मैक्सिमम जो पॉइंट मिलते हैं, मैक्सिमम जो पॉइंट आपको मिलते हैं वो कितने मिलते हैं, बारह पॉइंट मिलते हैं। अब ये जो बारह पॉइंट मिलते हैं ये आपको कैसे मिलते हैं वो आप देखिएगा कि आपने आपका जो ट्वेल्थ जो हुआ है, ट्वेल्थ जो आपका हुआ है वो कहाँ से हुआ है, कौन से स्टेट से हुआ है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से हुआ है, वो मैटर करता है और उसके बेस पे फिर आपको ये नंबर मिलते हैं। जैसे कि अब आपको बेनिफिट कहाँ होता है, मेरी बात को अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा। जैसे मान लीजिए जो आपका पेपर है वो हंड्रेड परसेंट हो गया, ठीक है। अब हंड्रेड में से आपका स्कोर बना कितना, एटी सिक्स परसेंट आपका बना, ठीक है, एटी सिक्स परसेंट आपका यहाँ पर बन गया। अब आपको अगर यहाँ पे मान लीजिए कि फोर डिप्रीवेशन पॉइंट मिल गए, इसका मतलब कितना हो गया आपका, आपका हो गया नाइन्टी परसेंट। अब आपको फोर डिप्रीवेशन पॉइंट मिलने से क्या हो गया, फोर परसेंट आपका ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो गया। तो ये यहाँ पर होता है। बट ये कैसे मिलता है, देखिए यहाँ पे दो क्वाइटल डिस्ट्रिक्ट होते हैं उसके बेस पे मिलता है, क्वाइटल वन और टू ऐसे करके इन्होंने डिवाइड कर रखा है। तो यूजी वालों को यहाँ पे आप देख सकते हो कि छः मिलते हैं, वन में अगर आते हो, अगर टू में आते हो तो आपको चार मिलता है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ जो है वो समझाई गई है, तो इसको प्लीज़ आप समझिएगा। ये टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के बेस पे आपको मिलते हैं। मैंने आई थिंक आपको केवल ट्वेल्थ बोला था ऊपर, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए होता है। सो देखिए अगर आपने टेंथ किया है फ्रॉम क्वाइटल डिस्ट्रिक्ट वन एंड आपने ट्वेल्थ किया है क्वाइटल डिस्ट्रिक्ट वन, तो आपको आपको जो बेनिफिट मिलता है वो किसका मिलता है, वन का मिलता है। यानी कि आपने टेंथ और ट्वेल्थ दोनों वन से किया है, समझिएगा बात को, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों आपने एक से किया है तो आपको एक का ही बेनिफिट मिलेगा, मतलब क्वार्टल वन का मिलेगा। और यहाँ पे फिर सेकंड पॉइंट को देखिए कि अगर आपने टेंथ तो किया है वन से और ट्वेल्थ किया है आपने टू से, तो भी भाई साहब आपको किसका मिलेगा बेनिफिट, वन का ही मिलेगा, ठीक है, आपको वन का, वन का ही बेनिफिट मिलने वाला है। वैसे मेरे अकॉर्डिंग आपको इन चीज़ों में ज़्यादा नहीं जो है उलझना चाहिए, बस आप अपने एंट्रेंस पे फोकस करिए। बाकी थोड़ा सा मैं बता ही दे रहा हूँ आपको। जैसे थर्ड पॉइंट में यहाँ पे यह है कि अगर आपने टेंथ तो किया है क्वार्टर टू से और ट्वेल्थ किया आपने वन से, तो भी आपको बेनिफिट किसका मिलेगा, वन का। अगर आपने दोनों टू से किया है, टेंथ भी टू से किया है और ट्वेल्थ भी टू से किया है, तब जाके आपको टू का फायदा मिलेगा। क्लियर हुआ आपको ये चीज़? ओके। तो यहाँ पे ये जितने भी आ, ये बनाए गए हैं इनके डिस्ट्रिक्ट जिसके हिसाब से आपको मिलता है, तो वो आपको यहाँ पे एक पीडीएफ में मिलेगा, वो पीडीएफ आपको प्रोस्पेक्टस में मिल जाएगी। ओके। अब इसके अलावा यहाँ पे जो रिजर्वेशन होता है वो आपका यहाँ पे जो अलग जो सीट का क्राइटेरिया आपको देखने को मिलता है वो यहाँ पे आप देखिए, ऑल जो फीमेल है उनको भी यहाँ पे मार्क्स मिलता है, सेवन पॉइंट मिलता है और फाइव पॉइंट यहाँ पे मिलता है। मतलब अगर आप गर्ल्स है तो आपको मिल जाएगा, ऑल फीमेल लिखा हुआ है, मतलब सबको मिलेगा यहाँ पे, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे बात करते हैं आगे वाले पॉइंट के लिए। तो यहाँ पे क्या है, डिफेंस कोटा के लिए जो यहाँ पे रिजर्वेशन जो होता है, जो कैटेगरी होती है, देखिए यहाँ पे ये सारी कैटेगरी आप कह सकते हो वन टू थ्री फोर ऐसे करके। तो वन में कौन से आते हैं, सेकंड में कौन से आते हैं, थर्ड में कौन से आते हैं, फोर में कौन से आते हैं, उसके हिसाब से आप देखेंगे। जैसे कि मोस्टली स्टूडेंट जैसे इस कैटेगरी में ज़्यादा अप्लाई करते हैं, ठीक है, इसमें ज़्यादा अप्लाई करते हैं, ओके। और बाकी आपका कौन सा है वो आप अपने हिसाब से देखेंगे। बट जब आप सी यू ई टी का फॉर्म फिल करेंगे, बात को समझिएगा, सी यू ई टी का फॉर्म फिल करेंगे तो आपको ये चीज़ें कुछ भी लाइक नहीं पूछने वाला है उतना कुछ खास। बट जब JNU का काउंसलिंग होगा, जब JNU अपना काउंसलिंग करवाएगा, अपना फॉर्म निकालेगा, तब आपको ये सारी चीज़ें पूछी जाएगी और तब आपको इनको एक सिस्टमेटिकल ढंग से फिल करना है। और तभी हम लोग आपके काम आएंगे, क्योंकि हम आपको वीडियो के थ्रू सारी चीज़ें समझाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ये जो एडमिशन पॉलिसी दरअसल होती है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो। आपके पास जो भी सर्टिफिकेट है, आप S C, S T, E W S, P D या पी डब्ल्यू डी किसके स्टूडेंट है, किस कैटेगरी के स्टूडेंट है, वो आपको यहाँ पर चाहिए होता है। अब देखिए यहाँ पे मिनिमम जो मार्क्स है, कितने मार्क्स आपके होने चाहिए तब आप JNU के लिए एलिजिबल होते हैं। अब ऐसा नहीं है मिनिमम मार्क्स है ये, ये मिनिमम मार्क्स है, बात को सुनिएगा मेरी। जैसे कि यहाँ पे बीए ऑनर्स का बात करेंगे, बाकी एमए के लिए भी है, बट बीए ऑनर्स में आपका अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटे जनरल और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में है ना, तो आपका तीस परसेंट तो कम से कम है, ये मिनिमम है तीस परसेंट जितना आपका होता है। जैसे मान लीजिए पेपर सौ परसेंट का हो गया, मतलब सौ नंबर का हो गया, ठीक है, नंबर से समझाता हूँ मैं आपको। सौ नंबर का आपका पेपर हो गया, सौ नंबर में से तीस नंबर तो आपके आने ही आने चाहिए, चाहे आपका कोई भी कैटेगरी हो। जैसे डिफेंस वाले होते हैं तो उनका उनको एडमिशन कम नंबर पे मिल जाता है, तो ऐसा नहीं है कि अगर उनको तीस नंबर से भी कम है, तीस परसेंट से भी कम है तो थोड़ा दिक्कत यहाँ पे हो सकता है। सो सौ में से तीस परसेंट तो मिनिमम है, बट ऐसा नहीं है कि तीस नंबर अगर आप लेके आ गए, तीस परसेंट अगर आप लेके आ गए तो आपका एडमिशन होगा, नहीं होगा, ये तो मिनिमम है। अगर आपने तीस से कम अगर आप लेके आए तो आपके रिजल्ट में लिखा हुआ आएगा नॉट क्वालिफाई, यानी कि आप एग्जाम को क्वालिफाई ही नहीं कर पाए हैं, एडमिशन होने की बात तो दूर की है, ठीक है। और ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट मिनिमम है और एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए पच्चीस परसेंट यहाँ पे मिनिमम, यानी कि सौ में से पच्चीस नंबर आपके होने चाहिए, मतलब ओवरऑल है जितने का पेपर होगा। जैसे मान लीजिए जितने का साढ़े चार सौ का दोनों मिला के अगर आपका पेपर होता है तो साढ़े चार सौ का S C, S T, P W D के लिए पच्चीस परसेंट जो होता है वो आप यहाँ पे निकाल के देख सकते हैं। क्लियर हुआ ये आपको? यही एडमिशन पॉलिसी है JNU का, जो कि मैं आपको अभी यहाँ पे समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ, ओके। एंड ये कुछ रिजर्वेशन जो अलग होता है, जैसे ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट जो रिजर्वेशन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। जो ओबीसी वाले स्टूडेंट होते हैं उनके सत, उनको सत्ताईस परसेंट देखने को मिलता है, ओके। और जो यहाँ पे सॉरी जनरल के लिए जो है आपका जो है सत्ताईस परसेंट होता है, ओबीसी के लिए पंद्रह परसेंट है, एस सी एस टी के लिए सेवन पॉइंट फाइव है, एस टी के लिए फाइव परसेंट है। ये सीट का क्राइटेरिया आपका यहाँ पे होता है। 2016 का जो एक्ट है उसी के हिसाब से इन्होंने यहाँ पे ये चीज़ें लाइक they रखी है। बाकी आपके पास जो ई डब्ल्यू है, जो सर्टिफिकेट जो होता है उसके बेस पे आप लोगों के लिए दस परसेंट जो सीटें हैं वो रिजर्व होती है और पी डब्ल्यू डी के लिए यहाँ पे पाँच परसेंट जो सीट है वो रहती है अलग से भी, ठीक है। उनकी सीटों पे उनको एडमिशन यहाँ पे मिलता है। और ई डब्ल्यू एस का तो आपको पता ही है, गवर्नमेंट ने जब रूल ये बनाया था एजुकेशन के फील्ड में ही इसको ऐड किया था, तो दस परसेंट इसका जो सीट है वो रिजर्व रहता है। ओके, सो बस यही है एडमिशन पॉलिसी में जो खास खास बातें थी वो मैंने आपको समझा दी सारी की सारी। बाकी जो यहाँ वाला जो पॉइंट है वो उन स्टूडेंट के लिए है जो इंडिया के नहीं है। ओके, और बाकी इसमें कुछ खास है नहीं, सारी चीज़ें मैंने आपको यहीं से समझा दी है, बस यही था। बाकी और कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी हम लोग प्रोस्पेक्टस को भी एक बार ऑन करके देखते हैं उसमें क्या यहाँ पर दिया गया है। क्लियर? सो प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड करते हैं, इसी के माध्यम से भी मैं आपको चीज़ें समझा देता हूँ। वीडियो मुझे पता है थोड़ा सा लंबा बनेगा बट कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको आराम से समझाएंगे। तो अब देखिए प्रोस्पेक्टस में क्या है कि जो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आप लोगों को यहाँ पर देखना चाहिए कि आ, जैसे जो आ, कुछ आ, मतलब जो सर्टिफिकेट करते हैं या ऐसे स्टूडेंट जो कि मदरसा बोर्ड से होते हैं तो उनका एक अलग-अलग लाइक होता है, कोई यूपी से, बिहार से या इस तरीके से उनके मदरसा होते हैं। तो अब कई बार क्या होता है कि उनको ऐसा लगता है कि मुझे एडमिशन मिलेगा नहीं, बट यार JNU जैसी टॉप यूनिवर्सिटी ऐसा नहीं है कि आपको निकाल देगी। तो यहाँ पे इन्होंने पहले ही मेंशन कर रखा है कि आप कहाँ कहाँ से किस किस मदरसा से बोर्ड का जो भी क्राइटेरिया होता है वो सब कुछ यहाँ पे दे रखा है, ये आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। तो आप अपना एक बार मैच कर लेना, ठीक है। ये सभी लैंग्वेज के लिए यहाँ पे आपको शो करेगा। बाकी आपका टेंथ और ट्वेल्थ दोनों को मिला के जो है आपका 55% मार्क्स होना चाहिए, अदरवाइज़ आप एलिजिबल नहीं है। ये सारी लैंग्वेज है यहाँ पे जो कि आप लोग देख सकते हो, इन सारी लैंग्वेज के अंदर आप लोग एडमिशन JNU में ले सकते हैं। यहाँ पे ये कुछ सर्टिफिकेट के है जिसमें भी आपको 55% आपका होना चाहिए टेंथ ट्वेल्थ दोनों को मिला के। अब बात करते हैं सिलेबस के बारे में, तो JNU आपसे क्या सिलेबस पूछ रहा है इन सभी लैंग्वेज के लिए, ये रहा आपका सिलेबस। तो वही है लास्ट ईयर जो था वही यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको सेक्शन वन ए के अंदर जो है इंग्लिश लेना ये कंपलसरी है। सेक्शन थर्ड जो है उसमें आपको जनरल टेस्ट ये लेना कंपलसरी है। ओके, अगर आप इन दोनों में से कुछ एक भी नहीं लिए है तो फिर आपको JNU में एडमिशन नहीं मिलेगा, JNU आपको कंसीडर नहीं करेगा। It's clear now, ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि आपको इंग्लिश एंड जो जनरल टेस्ट का पेपर है वो आपको देना है। और इन दोनों के लिए हम लोग आपको प्रिपेयर करवा रहे हैं। मैंने आपको बताया सेकेंड मार्च से, दो मार्च से अपने यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो रही है, जिसकी फ़ीस केवल पंद्रह सौ रुपये है और ये हमारा लास्ट बैच है, बाद में आपको मौका नहीं मिलेगा। सो आप इसमें इनरोल करवा सकते हैं। तो ये बेसिकली JNU एंट्रेंस के लिए आपका सिलेबस रहने वाला है। ओके, सो होपफुली मैंने सारी चीज़ें आपको समझा दी है। फिर भी कोई अगर आपके माइंड में डाउट है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे नंबर दिए गए हैं, आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके हमसे पूछ सकते हैं। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया।